लेकिन आज भी रामरेखाधाम में उस तरह का बुनियादी सुविधाएं नहीं है जैसे कि झारखंड राज्य अलग हुआ तब से होना चाहिए था। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि रामरेखाधाम के लिए आपका क्या प्लान है आगे और किस तरह से उनका विकास कीजिएगा और झारखंड के और ख़ासकर simdega जिला के पर्यटन का किस तरह विकास कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों और जोहार, मैं आपका दोस्त शिवा और आज आपको लेके आया हूँ झारखंड के simdega जिला। और दोस्तों आज हम यहाँ पे आए हैं माननीय विधायक श्री भूषण बाड़ा जी से मिलने और आज हम जानेंगे उनके बारे में और रामरेखाधाम के विकास के बारे में कुछ सवाल भी पूछेंगे, तो हमारे साथ आप बने रहिए। तो चलते हैं दोस्तों बिना देर के हुए विधायक जी के पास। फाइनली दोस्तों हम लोग simdega पहुंच चुके हैं और विधायक जी के पास बैठे हुए हैं और आज हम विधायक जी से जानेंगे उनसे जुड़ी कुछ बातें और simdega ज़िला में उनके द्वारा किए गए कामों के बारे में और साथ ही साथ हम लोग simdega ramrekha dham जो है उसमें रोपवे के बारे भी कुछ पूछेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ और विधायक जी को सुनते हैं। आइए तो विधायक जी अपने बारे में कुछ बताइए।
अपने बारे में क्या कि किस तरह से हम राजनीति में, में आए।
हाँ, हाँ, हाँ।
हम्म, तो देखिए मैं, मैं शुरू से ही, जैसे हमारे स्कूल टाइम से ही मैं एक, एक टीम लेके चलने की कोशिश करता था।
हाँ।
और जैसे थोड़ा सा बढ़ते गया, आगे बढ़ते गया तो कुछ सामाजिक संगठन वगैरह का बैठक होती थी, कुछ बातें होती थी, तो इसमें बहुत अच्छा यानी कि हम सब जगह हम पार्टिसिपेट करते थे, हम उसमें भाग लेते थे। और इस समाज के लिए हम उसी टाइम से मेरे जहान में, मेरे दिमाग में एक सोच आया कि मुझे आगे <clears throat> चल के हमको समाज के लिए, अपने अपने इस क्षेत्र के लिए हमको कुछ करना है।
हाँ।
तो इसी सोच से मैं कुछ छोटे-छोटे कामों को ही मैं करते गया, ऐसे लोगों का नज़र में मैं आता गया मैं, और लोगों को लोग भी मुझे चाहने लगे कि इस लड़का में लीडरशिप का है, ये अच्छा सोच है, ये काम कर सकते हैं। इसी सोच से मैं आज यहाँ पे के माननीय विधायक बन के मैं आपके सम्मुख खड़ा हूँ।
simdega के जनता के लिए कौन सा वह कदम उठाना चाहेंगे जिससे यहाँ के जो लोग हैं उनको लाभ मिले?
देखिए, मैं यहाँ simdega विधानसभा का विधायक हूँ।
हाँ।
मैं यहाँ रहने वाले हर जाति, हर मजहब, हर समाज के लोगों को आगे बढ़ाने के लिए <clears throat> मैं सोच रहा हूँ। और यहाँ मैं चाहता हूँ क्या मेरे विधानसभा में रहने वाले हर यहाँ किसान हो, मजदूर हो या तो छोटे व्यवसायी हो, सबके चेहरा में मैं यहाँ मुस्कान लाऊं।
सबका परिवार में खुशहाल लाऊं, सबको के <clears throat> कोई भी परिवार के लोग यहाँ भूखा पेट ना सोएं, इसके लिए मैं प्रयास कर रहा हूँ और सभी लोगों को एक साथ मिला जुला के चलने का काम कर रहा हूँ। प्रयास भी मैं कर रहा हूँ कि सब हम लोग जितने भी हम क्षेत्र के हमारे लोग हैं या तो हम लोग हैं, सब लोग हम लोग एक साथ रह के हम लोग इस तरह का जो हमारा विका <clears throat> विकास का जो गति जो हम दे रहे हैं, इस गति में और हमको तीव्रता मिले, इसके लिए मैं सबको एक साथ मिला के मैं चलने का काम कर रहा हूँ। कोई भी आएगा पुल पुलिया तो बनेगा ही, लेकिन मैं चाहता हूँ यहाँ कि अगर यहाँ के लोगों को अगर हम हम शिक्षित कर दें तो ये लोग हर क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं।
हाँ।
ये कृषि के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं, व्यवसाय के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं, ये नौकरी के भी ये लोग अच्छे अच्छे पद पोस्ट में जाकर नौकरी करके हमारे क्षेत्र का नाम रोशन कर सकते हैं। इसीलिए मैं सबसे पहला मेरा जो सोच और मेरा विजन है कि यहाँ का जो शिक्षा है, इस शिक्षा को मैं यानी कि मजबूत करें।
मजबूत करेंगे। विधायक जी, हमारे simdega जिला में या कहें कि पूरे jharkhand में आ, सबसे बड़ा तीर्थ स्थल में से एक है ramrekha dham, तो उस उनके विकास के बारे में आप कुछ बताइएगा। और जैसे कि बहुत सारे घोषणाएं हो चुकी है कि रोपवे के लिए और भी विकास के लिए, लेकिन आज भी ramrekha dham में उस तरह का बुनियादी सुविधाएं नहीं है जैसे कि jharkhand राज्य अलग हुआ तब से होना चाहिए था। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ramrekha dham के लिए आपका क्या प्लान है आगे और किस तरह से उनका विकास कीजिएगा और jharkhand के और ख़ासकर simdega जिला के पर्यटन का किस तरह विकास कीजिएगा, थोड़ा इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं jharkhand में एक नंबर में हम लोग का है उधर बाबा नगरी, बाबा धाम, वहाँ जिस तरह से डेवलप हुआ है jharkhand में के देखने के लायक <clears throat> देखने लायक एक जगह है देवघर, है ना।
हाँ, बाबा धाम, हाँ, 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 हाँ,
और हमारा jharkhand में कोई दूसरा इस तरह का कोई जगह है, एक पर्यटन के क्षेत्र में देखा जाए या तो धार्मिक क्षेत्र में भी देखा जाए, हाँ, तो हम लोग का इसमें simdega जिला के हमारे ramrekha dham आता है।
धार्मिक क्षेत्र में देखा जाए, हाँ,
तो मैं जैसे मैं विधायक बना, सबसे पहले देखिए एक पहाड़ी पे बसा हुआ है ramrekha, और यहाँ पे बहुत सारे श्रद्धालु आते हैं।
हाँ,
इसमें हमारे jharkhand के हर कोने से हम लोग जाते हैं यहाँ पे, उड़ीसा से, छत्तीसगढ़ से भी हमारे श्रद्धालु आते हैं यहाँ पर। और भगवान का जैसे ज़्यादा सिक्सटी पार के लोग हमारे हैं, हमारे में अभिभावक हैं, उनको ज़्यादा इस तरह का भगवान का जिस तरह से हम लोग देखते हैं वो लोग ज़्यादा थोड़ा सा लीन रहते हैं इसके उपासना में, इसका आस्था में।
हाँ, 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 हाँ,
तो इसीलिए मैं उस पहाड़ी में मैं भी गया हूँ वहाँ, मैं चढ़ा हूँ। जब मैं, ये तो मेरा गृह प्रखंड में भी है, गृह प्रखंड में पकड़ाड़ प्रखंड में पड़ता है।
हाँ, हाँ, हाँ,
तो मैं जब छोटा था, बचपन में था, तो मैं एकदम पहाड़ में चढ़ के पैदल चढ़ा कर करता था वहाँ। तो उस टाइम मैं देखा हूँ कि क्या प्रॉब्लम होता है इसमें।
हाँ,
इसे जैसे मैं विधायक बना वैसे मैं वहाँ जो हमारे बूढ़ा बुजुर्ग लोग जाते हैं उनको चढ़ने के लिए वहाँ तक उस पहाड़ी में पहुँचने के लिए मैं रोपवे का मांग हमारे विधानसभा में रखा था आज तक मेरे ख्याल से लगता है काम उसका चालू हो जाता है।
हाँ,
लेकिन जैसे हम लोग विधायक बने, जैसे हम लोग का क्वेश्चन फर्स्ट जो हम लोग का वहाँ जो सेशन चला, उसी पहला सेशन में मैं वहाँ रोपवे बनाने के बाद में रखा था।
हाँ।
लेकिन उसके बाद उसी महीना ही हम लोग का यहाँ कोरोना का लॉकडाउन हुआ और दो साल हम लोग कोरोना से ही हम लोग ही रहे, जिसके चलते वो काम अभी तक नहीं हुआ है।
हाँ।
लेकिन इसके बावजूद भी मैं अभी वहाँ पे जैसे हमारा एक जो जो एक तीर्थ स्थल ही कहना चाहिए वहाँ पे, वहाँ जितने भी बड़े पदाधिकारी, अधिकारी, मंत्री लोग का आना जाना वो लोग का लगा रहता है, तांता लगा रहता है उनका।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो वो लोग वहाँ जाते हैं तो उनको कोई इस तरह के रहने के लिए कोई अच्छा कोई वहाँ गेस्ट हाउस वगैरह नहीं है।
हाँ बिल्कुल। गेस्ट हाउस। हाँ।
तो इसीलिए मैं गया वहाँ और वहाँ के बाबा से मैं बात किया कि बाबा कुछ मैं यहाँ के लिए कुछ करना चाहता हूँ, या इसको मैं डेवलप करना चाहता हूँ, ramrekha dham का जो भी परिसर है उसको।
हाँ।
तो मैंने पूछा कि बाबा यहाँ पे देखिए इतना आपके लिए तो घर है, निकल आओ, जो हमारे कुछ यहाँ से अधिकारी पदाधिकारी हमारे माननीय लोग आते हैं उनके लिए कुछ है, उनके लिए जो गेस्ट आते हैं उनके लिए भी कुछ इस तरह का ना कि जगह होना चाहिए ताकि वो लोग आए यहाँ पे और अपना पूजा पाठ करके अपना जो भी थोड़ा सा रेस्ट करके यहाँ अब वो लोग यहाँ से जाएं।
हाँ जो भी गेस्ट आते हैं और बनना चाहिए।
इसीलिए मैं वहाँ मैं एक अतिथिशाला बनवा रहा हूँ और निश्चित रूप से ये मैं आप कंप्लीट <coughs> कंप्लीट होने वाला है।
हाँ।
निश्चित रूप से इसी मंथ मेरे ख्याल से उसको मैंने हैंड ओवर कर दिया जाएगा। इतना ही केवल नहीं, मैं वहाँ जाने के लिए श्रद्धालुओं के लिए मैं बीरू से एकदम सीधा वहाँ करीबन 22 किलोमीटर होता है, उस रोड को मैं वहाँ आर सी डी से बनवा रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
बहुत बढ़िया मजबूत रोड में बनवा रहा हूँ ताकि जो भी हमारा उस तरह का ranchi साइड से जो भी आएंगे उनके लिए उनके बहुत शॉर्टकट है ना कि रास्ता होगा और आने जाने में कोई दिक्कत नहीं होगा। इसीलिए बहुत उसमें माननीय हमारे मुख्यमंत्री को मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा।
हाँ।
मैं इस बात को हमारे माननीय मुख्यमंत्री के पास में रखा और हमारे माननीय मुख्यमंत्री भी उस बात को मैंने कि मैं सहमत हुए कि यहाँ रोड बनना है, तो उसको पास हो गया है और अभी मैं इसी मंथ वो टेंडर होने जा रहा है और वहाँ एक अच्छी और मजबूत पक्की रोड बनेगी। इससे हमारे श्रद्धालुओं को आने जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी वहाँ। इसी सोच से मैं इस तरह काम कर रहा हूँ। और जितने भी हमारा इस क्षेत्र का पर्यटन स्थल है उसके लिए भी मैं जब भी इस तरह का अवसर मिलता है हमारे विभागीय मंत्री या तो हमारे मुख्यमंत्री या तो हमारे पदाधि पदाधिकारी सबों से मैं मिल के यहाँ के जितना भी पर्यटन स्थल हैं उस को मैं जीर्णोद्धार, उसको मैं, मैं सुंदरीकरण करने का प्रयास कर रहा हूँ।
और रोपवे कब तक आ जाएगा?
देखिए देखिए मैं तो इसके लिए लगा हुआ।
उम्मीद है।
शुरू में पहला ही जो मैं विधानसभा में गया उसी सेशन में ही मैं, मैं इस बात को मैं रखा था और इसको तो खैर इसको विभाग और हमारे में जो भी अधिकारी हैं वो लोग को मैं आगाह कर दिया हूँ कि यहाँ बनना है तो बनना है।
हाँ।
तो इस तरह का जो है जो भी समय लगे यहाँ, लेकिन निश्चित रूप से वो वहाँ रूप में बनेंगे।
एक सेकेंड। हाँ। तो विधायक जी का कहना है थोड़ा सा टाइम ही सही, लेकिन रोपवे तो बनाएंगे ही, हम ही बोल रहे हैं। और विधायक जी का भी अभी कार्यकाल बहुत है और ऊपर वाला चाहा और विधायक जी और सरकार चाहे तो बहुत जल्दी ही रोपवे बन जाएगा। और हमारे श्रद्धालुओं को बहुत अच्छा एक पर्यटन स्थल भी है और तीर्थ स्थल भी है, तो एंजॉय करने का बहुत अच्छा मौका मिलेगा। तो इतने सारे जो भी काम हुआ विधायक जी, उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि बहुत से लोगों को जानकारी नहीं थी कि विधायक द्वारा क्या क्या वहाँ पे हो रहा है। और अभी आपने बताया कि वहाँ पे एक भवन बन रहा है, गेस्ट हाउस, तो बहुत ही अच्छा होगा, उन लोग के लिए बहुत अच्छा होगा, एक रात बिताने का मौका मिलेगा तीर्थ स्थल में। तीसरा सवाल ये पूछूंगा मैं कि यहाँ पे हमारे खेलकूद simdega जिला में जिस तरह से खेलकूद का डंका पूरे दुनिया में बजता है, तो उनके बारे कुछ कहना चाहेंगे एक बार?
देखिए, <clears throat> मैं भी अपने समय में, अपने स्कूल टाइम में, अपना कॉलेज टाइम पे, है ना, मैं भी यहाँ मैं खेल में काफ़ी मुझे रुचि था। मैं भी कुछ अच्छे अच्छे टूर्नामेंट खेला हूँ, अच्छे अच्छे मैं जगह में जाके वहाँ के दूसरे स्टेट का भी मैंने मैं खेल और खिलाड़ियों से मैं वाकिफ़ था।
हाँ। हाँ।
और जिस तरह से मैं मैं विधायक बना, विधानसभा गया, तो एक युवा विधायक के नाम से भी मैं जाना जाता हूँ, है ना।
हाँ। हाँ हाँ।
तो मेरा खेल के प्रति शुरू से ही काफ़ी लगाव है और काफ़ी प्रेम भी मेरा है खेल से। मैं जब स्टार्टिंग से ही मैं हॉस्टल में रहा हूँ, हॉस्टल में रहने से मुझे सभी खेल खेलने का मुझे मौका मिला।
हम्म। हाँ।
मैं hockey, football, volleyball, basketball, athletics भी मैं करता था।
हाँ।
वो शरीर देखने से आपको पता चलेगा कि सभी तरह का मैंने खेल खेला हुआ हूँ।
हाँ।
इसीलिए मेरा के खेल के प्रति काफ़ी रुझान भी है, मेरा प्रेम भी है, जिसके चलते मैं हर टाइम माननीय मुख्यमंत्री के पास जब भी जाता हूँ तो मैं खेल का बात करता हूँ, या तो विधानसभा के अंदर भी मैं जाता हूँ तो विधानसभा में भी मैं हमारे पटल में मैं रखता हूँ खेल को बढ़ावा दिया जाए, जिसके चलते अभी हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे हमारा पूरा jharkhand में खेल और खिलाड़ियों पे विशेष ध्यान दिया जा रहा है, जिसके तहत अभी हर गांव में एक सिद्धू कान्हू खेल क्लब भी बन रहे हैं।
हाँ।
उसमें क्लब को हमारे में जो jharkhandsarkar उसमें कुछ आर्थिक मदद भी कर रहे हैं। हर साल वहाँ कुछ पच्चीस हज़ार वहाँ इस तरह का आर्थिक मदद करेगा उस कला उस क्लब को डेवलप करने के लिए। इसी तरह हमारे यहाँ एक अभी एक सहाय योजना भी है, उसमें भी हम लोग फुटबॉल, हॉकी और बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, एथलेटिक्स का भी उसमें बढ़ावा मिल रहा है। और हम लोग सभी इस तरह का पंचायत प्रखंड मुख्यालय में भी हम लोग खेल मैदान का निर्माण कर रहे हैं।
हाँ।
जिला मुख्यालय में हम लोग एक खेल परिसर बनवा रहे हैं। इसमें हमारे सब हमारे बच्चे, हमारे युवा इसे मैंने खेल परिसर में रहेंगे। इनका सारा खर्च सरकार बेयर करेगी। इनके लिए पढ़ने के लिए संसाधन, खेलने के लिए संसाधन, खाने के लिए, रहने के लिए सारा व्यवस्था सरकार इसको भी करेगी। जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि हमारा simdega क्षेत्र ये हॉकी का एक नर्सरी माना जाता है। यहाँ से हम लोग हज़ारों हज़ार हमारे बच्चे हॉकी के क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं और पूरा दुनिया में हॉकी के इसे कि यहाँ पे एक डंका बज रहा है।
बज रहा है।
हाँ, यहाँ आप लोग जूनियर, सब जूनियर से लेके सीनियर तक और इंडिया टीम में भी हमारे क्षेत्र के हमारे लड़के और लड़कियाँ यहाँ आगे बढ़ रहे हैं। अभी आपको मैं पिछला बार जो हमारा यहाँ हुआ टोक्यो ओलंपिक हुआ, वहाँ वहाँ हमारी के बेटी गई थी सलीमा टेटे और एक खूंटी से हमारे निक्की प्रधान थे, उनको भी हमारा सरकार ने उनको काफ़ी यानी कि सपोर्ट किया, उनको आर्थिक मदद भी किया, उनके लिए आवास भी दिया, उनके लिए से कुछ हाँ हाँ भी अभी उनको दोनों बेटी को पचास पचास लाख का आर्थिक मदद भी किया।
हाँ। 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 सपोर्ट किया, कुछ फंड फंड भी मुहैया करवाया,
और जो अच्छे इस तरह से खिलाड़ी हैं उनको प्रत्येक साल जो अच्छे हमारे में खिलाड़ी रहे हैं, इंटरनेशनल खिलाड़ी रहे हैं, उनको भी सरकार बीच बीच में अभी आर्थिक मदद कर रही है। अभी भी दो, दो महीना पहले ही जो भी यहाँ ओलंपिक खेले हुए हैं या तो एशियन गेम खेले हुए हैं, कॉमन खेल खेले हुए हैं, उनको भी मैंने कि सरकार मदद कर रही है। और जो भी हमारे इस तरह से मैं आगे बढ़ रहे हैं हमारे युवा, हमारे बेटे, उनको भी यहाँ छात्रवृत्ति के रूप में हर खिलाड़ी को छः हज़ार उनको मैंने छात्रवृत्ति मिलेगी।
मिलेगी।
और जो भी हमारे इस कोच मैनेजर हैं उनको भी मैं के सम्मान नित करने के लिए उनको भी मैं दस लाख पैसा उनको भी दे रहे हैं।
हाँ।
तो इस तरह से हमारे अभी सभी स्कूल में हमारा खेल टीम भी हम लोग बनवा रहे हैं। जिस तरह से पढ़ाई में, में जो बच्चे आगे बढ़ जा रहे हैं, जो बच्चे पढ़ाई में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो उनके लिए हम लोग एक खेल का भी हम लोग एक ये बना दिए हैं कि आप पढ़ाई के साथ साथ खेल भी खेलें और अपने जीवन को, अपने लाइफ को एक अच्छा हाँ अच्छा मुकाम यानी कि तक पहुँचाएँ आप लोग।
अच्छा मुकाम दें।
इसीलिए इस तरह का जो हमारा सरकार का जो सोच है बहुत अच्छी में सोच है और निश्चित रूप से हमारा jharkhand एक दूसरे दूसरा हाँ खेल हब बन रहा है।
मतलब खेल हब बन रहा है,
और एक दिन हमारा jharkhand है जिस तरह से हॉकी में है ना पूरा देश के लिए प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, उसी तरह का पूरा देश के लिए हमारा jharkhand हर खेल में एक प्रतिनिधित्व करेगी और पूरा संसार में, पूरा दुनिया में जहाँ हाँ पूरा यानी कि हमारा इस भारत देश का नाम रोशन करेगी।
डंका के नाम रोशन करेगी। तो दोस्तों अब विधायक जी से हम आखिरी सवाल पूछेंगे। तो विधायक जी, simdega जिला वासियों के लिए कुछ मैसेज है तो एक बार दीजिए।
देखिए, simdega जिला के लोग मुझे जिस सोच से विधायक बनाए हैं, मैं उनके लिए मैं खड़ा रहता हूँ चौबीस घंटा।
हाँ। हाँ। हाँ।
इनका जो भी समस्या है आप देखते भी होंगे, आप मेरे पास आते हैं यहाँ कि हर टाइम मैं यहाँ पर बैठता हूँ और जितने भी यहाँ इस क्षेत्र के लोग हैं उनके लिए मैं जो भी समस्या लेके आते हैं मैं सब समस्या को बड़ी धीरजपूर्वक सुनता हूँ और उनका समस्या को हल करने के लिए मैं प्रयास करता हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसीलिए मैं यहाँ की जनताओं को ये मेरा आह्वान होगा, मेरा इनसे मेरा निवेदन होगा, मेरा प्रार्थना होगा, जो भी यहाँ है विधायक पास आने के लिए कोई इस तरह का झिझक नहीं होना चाहिए। आप निसंकोच मेरे पास में आइए और अपना जो भी समस्या है, जो भी दिक्कत है, जो भी परेशानी है, इस परेशानी इस दिक्कत को आप मेरे पास आप रखिए और मैं निश्चित रूप से आपके साथ में खड़ा रहूँगा। आपका जो भी समस्या होगा, इस समस्या का निदान करने के लिए मैं जिस तरह से आप परेशान हैं, मैं उसी तरह का मैं आपका मैंने कि समस्या में खड़ा रह के आपका परेशानी को मैं देखते हुए निश्चित रूप से उस मैं परेशानी को दूर करने का प्रयास करूंगा। और इसके अलावा भी जो भी इस तरह का हमारा कुछ इस तरह का व्यक्तिगत भी कुछ समस्या है, या तो कुछ समाज का समस्या है, या तो कुछ मजहब का समस्या है, या तो क्षेत्र का कुछ इस तरह का समस्या है, सारा समस्या को माने कि मैं पार्टी और संगठन से ऊपर उठ के मैंने कि अब उस तरह का जो मेरा सोच है, अब उस सोच से मेरे पास आइए। मैं यहाँ सभी जाति समाज धर्म के लिए मैं विधायक बना हूँ, यहाँ कोई एक समाज के लिए मैं विधायक नहीं बना हूँ। सब लोग आप लोग निसंकोच रूप से मेरे पास में आइए और हमसे मदद लीजिए। आपकी मदद के लिए मैं चौबीस घंटा खड़ा रहने वाला विधायक हूँ।
तो दोस्तों विधायक जी से सवाल जवाब का सिलसिला वहीं पे हम लोग समाप्त करते हैं। और विधायक जी हमारे लिए इतना कीमती वक्त निकाल के समय दिए, इनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे पास आने के लिए। और हमारे simdega के जनता को जिस तरह से मैं, मुझे जो संदेश देना था, आपने सब प्रेम हमसे ग्रहण किए हैं। इसको हम चाहेंगे कि एक एक हमारे simdega क्षेत्र, क्षेत्र के जो जनता है उनके तक इस तरह का जो हमारा काम करने का जो ढंग है, जो जिस तरह से मैं काम कर रहा हूँ, इसको पहुँचाने की कोशिश की ताकि किसी को मेरे पास आने के लिए किसी तरह कोई झिझक नहीं होगा।
हाँ। हाँ।
ये लोग निसंकोच मेरे पास आएँ, निसंकोच मेरे पास में आएँ और हमसे मदद लें।
उधर उधर देखिएगा। दोस्तों आज के लिए विधायक जी से मुलाकात का सिलसिला ही समाप्त करते हैं और आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग में, एक नए वीडियो में, और हमारे साथ बने रहें। और अगर अच्छा लगा हमारा वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। तो ठीक है, जय हिंद, जय jharkhand.
जय jharkhand.